आज की हमारी कहानी है द blue-eyed jackal. देखो, जैकल का मतलब हो गया गीदड़ और ब्लू डाइड का मतलब है नीले रंग से रंगा हुआ, ब्लू नीला, डाई रंग। तो ब्लू डाइड जो है एडजेक्टिव के रूप में प्रयोग किया है हमने ना। जैकल की विशेषता बता रहा है कि जैकल कैसा है, नीले रंग से रंगा हुआ। तो देखते हैं क्या होता है इस कहानी में। A curious jackal once fell into a barrel full of blue dye. तो क्या हुआ, थोड़ा सा इसे बड़ा कर लेते हैं। हाँ, अ क्यूरियस जैकल, क्यूरियस का मतलब होता है जिज्ञासु, जैकल मतलब जो इधर उधर टटोलता रहता है ना, जिज्ञासा करता रहता है। वंस, एक बार क्या हुआ, फेल इनटू, गिर गया, फेल इनटू अ बैरल, है ना, कि भाई बैरल का मतलब एक तरीके का बड़ा पीपा जो होता है ना, जिसमें तेल वगैरह या रंग वगैरह भरे जाते हैं, तो उस पीपे के अंदर गिर गया। Full of blue dye, dye का मतलब हो गया रंग, कि एक बड़ा पीपा था नीले रंग का, उसके अंदर एक बार एक गीदड़ गिर गया। अब वो जिज्ञासा कर रहा था, मतलब ढूंढ रहा था, कभी इधर टटोल रहा था, कभी उधर टटोल रहा था, तो इसी के ऐसा करते करते वो क्या हुआ, उस बैरल के अंदर गिर गया। ओह no, I am entirely blue, he cried, वह चिल्लाया, अरे यार ये क्या, ओह no, I am entirely blue, entirely यानी कंप्लीटली, पूरी तरीके से, कि मैं तो पूरा की पूरा नीला हो गया हूँ, ये क्या हो गया। As he walked into the jungle, अब एज जैसे कि वह जंगल की ओर बढ़ा, as he walked into the jungle, जैसे कि वह जंगल की ओर चला। इनटू लगाते हैं हम मूवमेंट को दिखाने के लिए, है ना, जब आप एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हो ना, तो उस मूवमेंट को दिखाने के लिए इनटू लगाते हैं, है ना। तो जैसे ही वह जंगल की ओर चला, रिटर्निंग टू हिज होम, है ना, रिटर्निंग का मतलब है लौटते हुए, अपने घर की ओर लौटते हुए, यानी कि अब वह जंगल में वापस जा रहा था अपने घर की ओर लौटते हुए। The animals thought he was a strange new animal, तो अन्य जो जानवर थे उन्होंने सोचा, उनको लगा, ही वाज अ स्ट्रेंज का मतलब है बहुत ही अजीब, न्यू एनिमल, तो अन्य जो जानवर थे जिन्होंने गीदड़ को देखा उन्हें लगा कि यार ये तो बहुत ही अजीब जानवर है, है ना। The jackal had an idea, तो गीदड़ जो था उसके दिमाग में एक विचार आया। क्या सोचा गीदड़ ने, let me fool these animals, गीदड़ ने अपने मन में सोचा ऐसा करता हूँ इन जानवरों को पागल बनाता हूँ, है ना। किसी को फूल करने का मतलब होता है किसी को मूर्ख बनाना, पागल बनाना। Let me fool these animals, तो गीदड़ अपने मन में सोच रहा है ऐसा करता हूँ इनको पागल बनाता हूँ। बाय टेलिंग देम, इनको ये बताकर, इनको ये बताते हुए, आई एम फ्रॉम हेवन, तो उस गीदड़ ने अपने मन में सोचा कि इनको मैं पागल बनाता हूँ, और किस तरह से बनाऊंगा मैं इनको पागल, इनसे कहूँगा बाय टेलिंग देम, इनको बताकर, आई एम फ्रॉम हेवन, कि मैं स्वर्ग से आया हूँ, मैं स्वर्ग से आया हूँ, I am from heaven and have come, और मैं यहाँ आया हूँ, to rule over them. Rule over का मतलब होता है किसी के ऊपर शासन करना। तो गीदड़ ने मन में अब सोचा कि मैं इन जानवरों से कहता हूँ कि भाई मैं स्वर्ग से आया हूँ और तुम्हारे ऊपर शासन करने के लिए आया हूँ। इन दिस वे, इस तरीके से, है ना, in this way I will command all the animals, इस तरीके से मैं सारे की सारे जो जानवर हैं उनको कमांड करूँगा, उनको ऑर्डर दूँगा, उनको आदेश दूँगा, to bring me whatever I want. Whatever I want का मतलब है जो कुछ भी मैं चाहता हूँ उसे मंगाने के लिए मैं सारे जानवरों को ऑर्डर दूँगा। गीदड़ ने अपने मन में सोचा, है ना, कि भाई मैं सारे जानवरों को ऑर्डर दूँगा, उनको कमांड दूँगा कि जो मुझे चाहिए वे, वे जानवर लेकर आए, to bring me whatever I want. He thought to himself, गीदड़ ने अपने मन में सोचा। ही थॉट टू हिमसेल्फ का मतलब है उसने स्वयं ने ये बात सोची। All the animals started obeying the jackal, सारे की सारे जो जानवर थे स्टार्टेड, उन्होंने शुरू कर दिया क्या, ओबेइंग द जैकल, गीदड़ की बात को मानना। ओबे का मतलब है किसी की आज्ञा को मानना। तो सारे जो जानवर थे उन्होंने गीदड़ की आज्ञा मानना शुरू कर दिया। सडनली, अचानक से, एट अ डिस्टेंस, थोड़ी दूरी पर, सडनली एट अ डिस्टेंस, अचानक से क्या हुआ, थोड़ी दूरी पर, है ना, at a distance, suddenly at a distance, a group of jackals began to shout at the top of, at the top of their voice. अचानक से क्या हुआ, थोड़ी दूरी पर गीदड़ों का एक झुंड था, बीगन, ये बिगिन की सेकंड फॉर्म है, इन्होंने शुरू कर दिया, गीदड़ों के झुंड ने शुरू कर दिया क्या, टू शाउट, चिल्लाना, at the top of their voice. At the top of का मतलब होता है, जैसे मैं बोलूं at the top of my voice, इसका मतलब है मेरी जितनी आवाज़ हो सकती है पूरी आवाज़ से चिल्लाना। तो थोड़ी दूरी पर गीदड़ों का एक झुंड था, उस गीदड़ों के झुंड ने पूरी दम लगा के जो है चिल्लाना शुरू कर दिया। At the top of their voice का मतलब है वे गीदड़ जो है अपनी पूरी जो क्षमता थी ना उनकी आवाज़ की, उस पूरी क्षमता से चिल्लाने लगे थोड़ी दूरी पर। हियरिंग देयर वॉइसेस, गीदड़ों के झुंड की आवाज़ सुनकर, जो जितने भी गीदड़ थे झुंड में वो बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे पूरी जान लगा के, उनकी आवाज़ सुनकर, hearing their voices, the blue-eyed jackal, नीले रंग में रंगा हुआ जो गीदड़ था, कुडंट हेल्प, वह अपने आप को नहीं रोक सका। यहाँ पे इस कुडंट हेल्प का मतलब है कि जब गीदड़ ने एक झुंड को, गीदड़ों का जो झुंड था जो कि चिल्ला रहा था, उनकी आवाज़ सुनी, तो ये जो नीले रंग में रंगा हुआ गीदड़ था यह भी अपने आप को नहीं रोक सका।
बट फिर इसने क्या किया, येल, येल का मतलब होता है वही चिल्लाना, है ना, येल बैक इन रिस्पॉन्स। तो ये जो नीले रंग में रंगा हुआ गीदड़ था, इसने भी प्रतिक्रिया देते हुए चिल्लाया, है ना। यह भी भाई उधर से जैसे कुत्ते होते हैं ना, <coughs> भाई कुत्ते चिल्ला रहे हैं, है ना, तो उन कुत्तों को देख के जो दूसरे कुत्ते होते हैं वे भी चिल्लाने लगते हैं। तो इसी तरह से इस गीदड़ के साथ हुआ कि जो इस गीदड़ के अन्य जो लोग थे ग्रुप में, वे चिल्ला रहे थे ना, अपनी आवाज़ें निकाल रहे थे। तो बट येल, येल का मतलब है यही एक तरीके से जोर से चिल्लाना, but yell back in response. तो ये जो नीले रंग में रंगा हुआ गीदड़ था, इसने भी प्रतिक्रिया देते हुए ये भी जो है अपनी आवाज़ में चिल्लाने लगा, बोलने लगा, है ना, गीदड़ की आवाज़ निकालने लगा। एट वंस, एक बार में, द एनिमल्स न्यू, जो सारे जानवर थे उनको पता चल गया, उनको वे जान गए, who this strange animal was, कि यह अजीब सा दिखने वाला जानवर कौन था। यानी कि नीले रंग में रंगे हुए गीदड़ की असलियत अन्य जानवरों के सामने आ गई। And started to beat him up, और अन्य जो जानवर थे उन जानवरों ने क्या किया, इस नीले रंग में रंगे हुए गीदड़ को पीटना शुरू कर दिया। टर्निंग हिम, टर्न का मतलब है बदल देना, है ना, नेचुरली ब्लू, और इतना पीटना चालू कर दिया उसे कि वह प्राकृतिक रूप से नीला पड़ गया। देखो किसी को जब आप पीटते हो ना तो उसके शरीर पे नील पड़ जाती है ना, उसके लिए कहा गया है ना टर्न ब्लू, कि किसी को इतना पीटो कि उसके शरीर पे नील पड़ जाए। तो जानवरों को उस गीदड़ की असलियत पता चल गई और फिर जानवरों ने उसे इतना पीटा, इतना पीटा कि उसके शरीर पे नील पड़ गए, यानी कि वह नेचुरली प्राकृतिक रूप से पीट पीट कर उसको जो है नीला कर दिया। मॉरल, इस कहानी का मॉरल है कि हाँ, इस कहानी से हमें क्या संदेश मिलता है, क्या शिक्षा मिलती है। Do not lie about who you are, कि आप जो कुछ भी हो उसके बारे में झूठ नहीं बोलो। यानी कि डू नॉट लाई, है ना, झूठ मत बोलो, अबाउट किसके बारे में, हु यू आर, कि जो आप हो वही रहो, जो आप नहीं हो वो दिखाने की कोशिश मत करो, वरना उसके परिणाम जो है बहुत हानिकारक होते हैं। क्यों? क्योंकि एक न एक न एक न एक दिन आपकी असलियत लोगों के सामने आ जाती है और वह असलियत जब आपकी खुल जाती है उस समय आपको बहुत ज़्यादा परेशानी झेलनी पड़ती है।